नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha ASTRO-JYOTISH में। इससे पहले हम लोगों ने kundali विवेचना श्रृंखला में कई अलग-अलग कुंडलियों की विवेचना कर ली है और आज भी हम kundali विवेचना किस प्रकार से की जाए, kundali में क्या-क्या चीजें देखी जाएं, तो आप जानते हैं एक प्रकार से ये astrology के न्यूमेरिकल या ज्योतिष के प्रश्न कहे जा सकते हैं। तो आप जानते हैं मैथ का सिंपल सा रूल है, जितने ज्यादा न्यूमेरिकल करेंगे उतना ही ज्यादा सरल हो जाएगा। मैथ के सूत्र जान लेने के बाद उसके, आ, जो न्यूमेरिकल हैं वो हमें करने ही पड़ेंगे। ऐसा ही ज्योतिष के साथ है। आपने ज्योतिष की चाहे जितनी मर्जी किताबें पढ़ी हों, जब तक आप कुंडलियां देखना शुरू नहीं करेंगे तब तक आप उसका माने जो उसका वास्तविक लाभ है वो नहीं ले सकते हैं। तो इसीलिए ज्यादा से ज्यादा कुंडलियों पर अपने सूत्रों को लगाने का प्रयास करें, ये सही तरीका है ज्योतिष को सीखने का। तो शुरुआत करते हैं। हमने ये चार्ट लिया है, तो ये फिलहाल में हमने इनकी कुछ जानकारियां, अ, गुप्त रखी हैं। बाकी ये, अ, 15 से 16 बरस के बालक हैं अभी, और अच्छा खासा वर्चस्व है माता-पिता का भी। माता-पिता संयुक्त राज्य अमेरिका में रहते हैं। उनका जन्म वैसे माता-पिता का भारत में हुआ और उसके बाद विदेश में रह रहे हैं। और, आ, अच्छा, बहुत बहुत ही सुंदर बालक है। ये चीजें कुछ आप देखकर बड़ी आसानी से समझ लेंगे कि ऐसा क्यों है। बहुत ही सुंदर बालक है और, आ, पढ़ाई की ओर झुकाव है और बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं कुंडलियां, कुंडलियों में। जो मुख्य चीज होती है लग्न, राशि, वो बहुत बढ़िया है। और जो हमने दिमाग में ऐसा माना हुआ है कि भाई कुछ ग्रह, आ, ऐसा कमजोर हो जाते हैं तो फिर कैसे उसका, हमने माने ऐसा माना हुआ है कि लग्नेश के नीचत्व के कारण kundali कमजोर हो जाती है, तो वो यहां पर किस प्रकार से वो समझा जाएगा, ठीक हो गया। और कुछ ग्रहों का तो डेबिलिटेटिंग होना या नीचत्व में जाना, मैंने तो अच्छे परिणाम देखे हैं भक्तों के लिए। और जिसको अपने ज्ञान का अहंकार कम है उसके लिए स्पेशली बृहस्पति और बुध जैसे ग्रह थोड़े से यानी व्यवस्थित होकर काम करें तो ज्यादा ठीक है, नहीं तो कई बार उसको अपने ज्ञान का अहंकार हो जाता है। और नीचत्व लेकर फिर नीच भंग में आ जाएं तो फिर वो दोनों ही लाभ ले, ले लेगा, ठीक हो गया, विनम्र भी रहेगा और उसका सांसारिक लाभ भी ले पाएगा। तो शुरुआत करते हैं।
जब भी चार्ट देखना है तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, लग्न क्या मिला है। तो लग्न क्या मिला है, मीन लग्न मिला है, बहुत ही सुंदर लग्न है। एक ये माने राशि और लग्न का एक कॉम्बिनेशन है हमारा जीवन। हम कैसे भी एक्ट करते हैं, समाज हमें देखता है लग्न से। तो 12 नंबर ध्यान रखना है, 12 नंबर कहा जाता है बृहस्पति का रोमांटिक फेज। 12 नंबर किसकी फेवरेट राशि है उससे ज्यादा समझ में आएगा। वो ठीक है बृहस्पति की राशि, लेकिन बृहस्पति का भी थोड़ा एक, एक ज्यादा माने क्षत्रिय रूप दिखाई देता है किसी राशि में, और बृहस्पति का थोड़ा सा माने आध्यात्म भी है और साथ साथ वो थोड़ा सा आनंद भी लेना चाहते हैं। वो 12 नंबर रा, राशि यानी पाइसेस में दिखाई देता है, मीन में दिखाई देता है। तो क्या है कि बहुत समझदार हैं, बहुत विवेकी हैं और आनंद विनोद पसंद करते हो, खास करके तब जब लग्न में ही उच्च का शुक्र बैठ गया है। ठीक हो गया, तो ये एक प्रकार का ओवररूल हो जाता है कि भाई अष्टमेश लग्न में आ रहा है तो ये अष्टमेश का लग्न से संबंध बन गया। ठीक हो गया कि भाई हम सामान्यतः क्या बोलते हैं कि भाई अष्टम भाव का स्वामी यदि लग्न में चला जाता है तो फिर जो आठवें भाव के पहलू, आठवें भाव के विषय हैं, वो भी उसके फर्स्ट इंप्रेशन में वो ऐड कर देता है। लेकिन केवल आठवां भाव आ, ऐसा मृत्यु का भय ही नहीं है। आठवें भाव को कई लोग मृत्यु भाव बोलते हैं, कई लोग उसको आयु भाव बोलते हैं। अब ये हमारा अंडरग्राउंड रिसर्च भी है और आ, ये वो धन है जो डायरेक्टली इलेवेंथ हाउस के जरिए हमने नहीं कमाया। कोई भी स्पेकुलेशन के जरिए मिलने वाला फायदा, कोई ऐसा पूर्वजों के जरिए मिलने वाला लाभ, तो ये बड़े एक्सपर्ट होंगे। यानी सोसाइटी में मैसेज जा सकता है कि किसी के अंडरग्राउंड मनी मैनेजमेंट में बड़े परफेक्ट हैं। किसी का वो धन जो उसने कुछ पूर्वजों से कमाया है, या वो इसके लिए कुछ और शब्दों का भी इस्तेमाल करते हैं कि भाई वो पैसा जो डायरेक्टली जिसके लिए व्यक्ति ने टैक्स नहीं दिया है, इस प्रकार का पैसा कहीं उसको प्राप्त हुआ है, वो आठवें भाव से भी देखा जाता है। तो वो ऐसे पैसे को एक्स, माने मैनेज करने में ऐसा व्यक्ति आ, काफी ज्यादा एक्सपर्ट हो सकता है। हालांकि हमारा यहां पर किसी भी प्रकार से किसी आ, इसका ऋणात्मक पहलू नहीं है, लेकिन मतलब आप क्योंकि जब लर्निंग फेज आता है किसी पर्सनालिटी के लिए, किसी व्यक्तित्व के लिए, जब आप चार्ट डिकोड कर रहे हैं तो आपके दिमाग में ऋणात्मक और धनात्मक दोनों पहलू होने चाहिए जब आप उसकी विवेचना कर रहे हैं। क्योंकि ये हमें ये बात सही है, सब में ब्रह्म को देखते, लेकिन ब्रह्म ने कहा है मैं ही अपने रूप में अलग अलग रूपों में विभक्त हो जाता हूं। तो वो तो आपकी अच्छी बात है कि सब में आप ईश्वर को देखते हैं, लेकिन ईश्वर ने स्वयं कहा है कि मैं अच्छे रूप और बुरे रूप दोनों में मैं मैं ही समान रूप से व्याप्त हूं। तो इसलिए जो कोड ऑफ कंडक्ट है उसका भी पालन करना है। तो कभी कई कई बार kundali आपके सामने आ जाए और हमें ये दोनों पहलुओं पर विचार जरूर करना होगा कि उसका धनात्मक और ऋणात्मक पहलू, कि भाई वो कोई ऐसा अनाधिकृत जो धन है उसको मैनेज करने में लगा हुआ है, तो फिर उसमें कुछ ऐसा पापाक्रांत आठवें भाव का संबंध ऐसा इस प्रकार से आएगा। लेकिन अभी आठवां भाव का स्वामी एकदम बली होकर, और शुक्र तो आप जानते हैं वो प्राकृतिक रूप से सौम्य ग्रह, नेचुरल बेनिफिट प्लैनेट होकर लग्न में आ गया, तो किसी दूसरे व्यक्ति का जो ऐसा परंपरा का धन है उसको मैनेज करने में बड़े एक्सपर्ट होंगे। ठीक हो गया। और फिर उसके बाद शुक्र का डिपॉजिटर कौन है, यानी लग्न को पर्याप्त बल मिल गया, लग्न में उच्च का ग्रह बैठ गया। अब उसके बाद देखते हैं लग्नेश की स्थिति क्या है। लग्नेश कौन है? बृहस्पति। बृहस्पति यानी हमारे बुद्धि का स्वामी कह लें आप इसको, सेरेब्रम का स्वामी होकर लग्नेश ग्यारहवें भाव से एग्जीक्यूट कर रहा है। यानी बुद्धि कहां लगाएगा व्यक्ति? ग्यारहवां भाव शुद्ध लाभ पर ज्यादा विचार करेगा। ग्यारहवां भाव रूटीन इनकम, लाभ, नेटवर्किंग, इस प्रकार की विषयों के लिए यदि व्यक्ति को आ, ऐसी चीजों का एक्सपर्ट बनाया जाए बच्चे को तो बहुत बढ़िया रहेगा। और गुरु के साथ में कई ग्रह बैठे हैं, आप देख रहे हैं। पहली चीज तो गुरु मंगल योग हो गया, और गुरु मंगल यहां बहुत ज्यादा पावरफुल कॉम्बिनेशन माना जाएगा, क्योंकि मंगल धनेश भी है और नवमेश भी है, तो प्रबल राजयोग dhan yog. और अगर आप ध्यान से विचार करें तो ये एक प्रकार धर्म कर्म अधिपति योग का भी बेनिफिट देगा, long lasting fame related to status. ठीक हो गया। तो ध्यान रखना, धर्म का मतलब, यहां धर्म का मतलब क्या है कि मेरी डेडिकेशन टुवर्ड्स ड्यूटी, मतलब मैं ऑफिस में मेरे मुझे बल तो बहुत बढ़िया मिला है, लेकिन मैं अपने कर्म के प्रति वफादार नहीं हूं, मैं अपनी ड्यूटी के प्रति वफादार नहीं हूं। वो वफादारी कहां से आती है? नवम भाव से आती है। नवम भाव हमारा भाग्य है, पिता है, पूर्वज है, तो ये पर्याप्त बल नवम भाव, सबसे ज्यादा बल हर प्रकार से अगर देखें तो नवम भाव ने इनकैश करा लिया। सर्वस्तक वर्ग ने भी दिल खोल के दिया है। स्वामी आप देखेंगे मंगल उच्च की राशि में बैठ गया, और वही नवमेश और वही धनेश है मंगल। और मंगल नेचुरल कारक होता है भूमिपुत्र, जमीन का बेटा, तो जमीनी लाभ इनके पिता के भाइयों को भी होगा। ठीक हो गया, इनके जन्म के कारण। जैसे कई बार क्या होता है कि भाई कोई संतान विशेष के कारण हमारे चाचा ताऊ में भी जमीनी लाभ बढ़ जाता है, तो इस प्रकार का चार्ट हम समझ सकते हैं कि भाई इनके कारण, इनके होने के बाद विशेष रूप से पिता के, यानी इनके पिता के भाइयों में काफी ज्यादा जमीन वृद्धि हो गई।
और जैसे मैंने शुरुआत में बताया कि हम देश काल पात्र अनुसार यदि विदेश भाव से, विदेशियों के साथ, विदेशी संस्कृति के साथ हमारा संबंध पहले ही है और फिर यदि गुरु चांडाल योग आ जाता है तो एक प्रकार अच्छा माना जाता है। जैसे दो डिग्री, लगभग दो डिग्री के गैप में गुरु और राहु बैठे हुए हैं। राहु यानी दूसरी संस्कृति, गुरु हमारी सभ्यता की बात ज्यादा करता है, तो एक प्रकार से समन्वय करके चलना। हालांकि जैसे मैंने बताया देश काल पात्र यानी ढाई सौ तीन सौ साल पहले वो विषय ज्यादा अच्छा नहीं माना जाता। अभी अपने राष्ट्र को छोड़कर, अपने देश को छोड़कर कहीं और विदेश में जाकर बसना, वहां पर रोजगार के लिए जाना, अभी सबकी ऐसी इच्छा है कि हम विदेश में जाकर रहें, तो उस अनुसार उसको धनात्मक पॉजिटिवली माना जा रहा है। तो फिर हम अगर हमारी संस्कृति में दूसरी संस्कृति का प्रभाव आ रहा है तो उसको ऋणात्मक कैसे ले सकते हैं? ठीक हो गया, वो तो देखिए आ ही रहा है ना, हम दूसरे देश में रह रहे हैं तो हमारी इच्छा हो या ना हो, उनके सिंबल है, उनके पासपोर्ट सिंबल है, उन लोगों के साथ रहना, उनके धार्मिक सत्संगों में, तो वो चीज धनात्मक रूप से पॉजिटिवली ही लेनी है इसको। ठीक हो गया, तो ये गुरु चांडाल योग है। और मतलब शब्द सुनकर ऐसा भय होता है, लेकिन ये ध्यान रखना है ये शब्द बुरा नहीं है। बस एक ही प्रिकॉशन है इस चार्ट को देखने के बाद कि थोड़ा सा इनको अपने पाचन का ध्यान रखना है कि जैसे गुरु नेचुरल कारक होता है लीवर का, तो कभी भी इनको स्पेशली केतु की अंतरदशाएं चलेंगी तो उनको अपच की शिकायत हो सकती है, बस इतना ही है। बाकी कोई इनका इनके बौद्धिक स्तर को कमजोर कर दे वो नहीं है। पांचवा भाव हमारा डिग्री सर्टिफिकेशन है, और मैंने कई, कई बार पहले बताया है कि यदि केवल केतु बैठने को आप डिग्री सर्टिफिकेशन के लिए कम अच्छा मानते हैं तो वो तर्कसंगत बात नहीं है, क्योंकि केतु आ, अंतर्मुखी प्रवृत्ति का व्यक्ति, और जो व्यक्ति सीरियस स्टडी करना चाहता है उसको बहिर्मुखी नहीं अंतर्मुखी ही होना पड़ता है। अब जो आ, बाहर सारे ही आ, सारे माने कोई भी घर के फंक्शन है वहां हर जगह मौजूद है, तो वो कहां तो वो अंतर्मुखी किस प्रकार का समय वो सीरियस स्टडी के लिए दे पा रहा है। थोड़ा तो हमें पढ़ाई को लेकर, डिग्री सर्टिफिकेशन को लेकर एकांतवास करना ही पड़ता है। तपस्या है, बहुत बड़ी तपस्या, और तपस्या खास करके डिग्री सर्टिफिकेशन की दृष्टि से ये तपस्या माने केतु नेगेटिव परिणाम नहीं देगा यदि उसका डिपॉजिटर भी बली है। तो आप देख रहे हैं डिपॉजिटर कौन है केतु का, यहां पर चंद्रमा, और चंद्रमा अपने से ग्यारह होकर उच्च का बैठा हुआ है, मतलब इससे ज्यादा चंद्रमा एक्साइटेड नहीं हो सकता है। मैंने एकदम रोहिणी नक्षत्र भी उसको एकदम रोहिणी नक्षत्र, जैसे मैंने शुरुआत में बताया, बहुत सुंदर, मन को लुभा लेने वाले। जब ये आते हैं तो फिर यही रह जाते हैं परिवार में, यही दिखते हैं, इनका आकर्षण रह जाता है। लेकिन ये बहुत अच्छी बात है, कितना आकर्षण होने के बाद भी जब ये पढ़ाई को समय देंगे तो सीरियस स्टडी करने में ये सक्षम है। ठीक हो गया, समझ में आ गया। और एक चीज और, हमें ये अंतर करना है। हमारी primary education, moral value, six seventh eighth, इस प्रकार की जो आ, हमारी स्टडी पैटर्न है, वहां पर हमारा, हालांकि नींव तो वहीं रखी जाती है कि व्यक्ति कैसा सच्चाई का पालन करने वाला है। कोई बहुत बुद्धिमान व्यक्ति, पीएचडी होल्डर, जरूरी नहीं कि उसका मोरल वैल्यू बहुत हाई हो। मतलब ये कोई गारंटी नहीं है कि भाई कि कोई बहुत बड़ा उच्च श्रेणी का अफसर है तो वो उसका नैतिक मूल्य भी बहुत अच्छा होगा, ये एकदम अलग विषय है। ठीक हो गया। तो ये ध्यान हो सकता है कि कोई व्यक्ति उसने केवल टेंथ पास किया लेकिन उसका नैतिक मूल्य बहुत हाई है, तो ये अंतर आप समझ रहे हैं। ये दूसरा भाव वो नैतिक नैतिकता है। ठीक हो गया। तो दूसरे भाव का स्वामी पर्याप्त बली, और वैसे भी धन भाव का संबंध आय भाव के साथ बहुत अच्छा माना जाता है, और स्पेशली जब वो उच्च का होकर राजयोग dhan yog में इन्वॉल्व हो तो कहना ही क्या। ठीक हो गया। तो जो इनका प्रॉमिसिंग नेचर, इनकी जो मोरल वैल्यू, इनकी जो प्राइमरी स्टडी पार्ट, वो सेकंड हाउस। ठीक हो गया। इनकी educational एबिलिटी, मतलब मैं पढ़ाई में आ, मेरा मेरा जो कोर इंटरेस्ट कैसा है वो फोर्थ हाउस से देखा जाता है। अभी कई लोगों का कोर इंटरेस्ट बहुत बढ़िया होता है लेकिन वो सर्टिफाइड नहीं हो पाते हैं। ठीक हो गया। तो ये आप समझ रहे हैं, मेरा कोर इंटरेस्ट जिसको हम बोलते हैं कि मेरा रुझान विद्या के प्रति, वो चौथा भाव। लेकिन अगर वो पांचवा भाव बली है तो फिर हमें सर्टिफाइड, हमें शिक्षित माना जाएगा। ठीक हो गया। और उसके बाद फिर हम उस शिक्षा के स्तर को आ, हम, हम सामान्य पांच पांचवें भाव से देखते हैं कि भाई हमें बैचलर माना जा रहा है कि भाई हाँ bachelor in technology, bachelor in science, ऐसा माना जा रहा है कि पांचवा भाव ठीक है। अभी हम उस एजुकेशन को और, और अपग्रेड करना चाहते हैं, हमने पीएचडी मास्टर्स करना चाहते हैं, तो फिर हम नाइन्थ हाउस के बल पर भी विचार करते हैं। तो नाइन्थ हाउस तो मैंने बताया ना, हर प्रकार से आप देख लीजिए, विचार कर लीजिए, सर्वष्टक वर्ग का भी फुल सपोर्ट है, स्वामी बली है, ठीक हो गया। तो इनका जो हायर एजुकेशन है, कई मामले में इनके जो बैचलर डिग्री से भी बहुत ऊंचे दर्जे का रहने वाला, माने जो भी स्कोर ये बैचलर में करने वाले उससे भी ज्यादा अच्छा स्कोर इनको मास्टर्स में मिलेगा। ठीक हो गया। तो ये बात आपको बखूबी समझ में आ रही होगी कि केवल लग्नेश का डेबिलिटेटेड नीच राशि में बैठ जाने से नेगेटिव या ऋणात्मक प्रभाव नहीं मानना है। ये अपने जितना इनको ज्ञान होगा उतना ही ज्यादा, माने समय के साथ साथ विनम्र होते जाएंगे। ये अभी तो जैसे मैंने बताया 15-16 साल के बालक हैं, जैसे जैसे इनको नाइन्थ हाउस के करीब जाएंगे वैसे वैसे और ज्यादा विनम्र होते जाएंगे। नाइन्थ हाउस के साथ वैसे भी हम सूर्य और गुरु का संबंध जोड़ते हैं। ठीक हो गया। तो गुरु डेबिलिटेटेड रहा, नीच का रहा, लेकिन उसने नीच भंग करवाया। किसके कारण करवाया? मंगल के कारण। ठीक हो गया। तो मंगल नेचुरल कारक है, जैसे सहोदरों का, सम यानी समान उम्र के हमारे भाइयों का कारक माना जाता है मंगल। और जो कोई ऐसे डिफेंस फोर्सेस में कोई काम करने वाले व्यक्ति हैं, तो ये एक इनके लिए रेमेडी भी हो सकता है कि इनको कभी आत्मविश्वास में कमी ऐसी दिखाई दे तो इनको सहोदर चाचा ताऊ के भाइयों का थोड़ा भी सपोर्ट ले लें तो वो जो आत्मविश्वास डगमगा रहा है, क्योंकि वो ट्रिगर कर रहा है मंगल के कारण, नीचत्व जो भंग हो रहा है उसका, ठीक हो गया। और उसके बाद ग्यारहवें भाव की यदि वैसे बात करें, ग्यारहवां भाव बोलते हैं यहां शत्रु भी बैठा हो तो कुछ ना कुछ प्रॉफिट देकर ही जाएगा, लाभ देकर जाएगा। तो चार चार ग्रह इनके ग्यारहवें स्थान में बैठे हैं, तो जो लौकिक लाभ की दृष्टि से, रूटीन इनकम की दृष्टि से बहुत बढ़िया संबंध बनाते हैं। ठीक हो गया, देख रहे हैं आप, आ, तीन तीन ग्रह श्रवण nakshatra में ही बैठे हुए, एक ही nakshatra में बैठे हुए हैं। ठीक हो गया। और चंद्रमा इसका विंशोत्तरी ग्रह माना जाता है, और चंद्रमा की स्थिति वैसे ही बड़ी बलवान है। ठीक हो गया। तो वो और दिमाग में ये जा सकता है कि सूर्य जो है वो shani के भाव में बैठा है, कुछ समस्या तो नहीं खड़ी करेगा, वो सिक्स्थ लॉर्ड भी है। तो अच्छे से विचार करने पर क्या पता लगता है कि सिक्स्थ लॉर्ड तो वो है, लेकिन shani और सूर्य में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि भाई देख, मैं तेरे घर का ध्यान रख रहा हूं, तू मेरे घर का ध्यान मत रख, माने <laughs> इसको समस्या मत करना, कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है। अगर तूने वहां समस्या क्रिएट की, तूने मेरे घर में कुछ गड़बड़ किया, और सूर्य तो वैसे भी पिता दृष्टि से shani को देखता, आपने ये वेद में भी पढ़ा होगा कि सूर्य और shani का आपस में ये वेद जब है वो नहीं गिना जाता है। इसी प्रकार चंद्रमा और बुध का वेद नहीं गिना जाता है। तो ये परिवर्तन का फायदा। और बारहवें का स्वामी होकर shani छठे भाव में बैठा है, तो विपरीत राजयोग का लाभ भी shani यहां दे रहा है। तो आपको ये वाली बात समझ में आई। अगर कोई कोई ऐसा सिंगल भृगु संहिता की वीडियो में आपने देखा हो कि भाई यहाँ सूर्य यहां बैठा है और shani की राशि में है, तो हो सकता है ये कुछ ऋणात्मक फल छठे भाव के भी लाकर दे। लेकिन छठे भाव यानी छठा भाव रोग का होता है, और वो हमारे ग्यारहवां भाव हमारे प्रिय मित्रों का होता है, बेस्ट फ्रेंड का होता है, तो बेस्ट फ्रेंड को वो रोग दे सकता है। आ, हमारा ग्यारहवां हमारे ताऊ का होता है, चाचा का होता है, उनको रोग दे सकता है, लेकिन अभी रोग से निवृत्ति दे दी उसने। ठीक हो गया। मैंने सूर्य को पिता के भाइयों के साथ क्यों जोड़ा? क्योंकि सूर्य सामान्य कारक है पिता का, तो पिता का जो संबंध है उसको कहीं ऐसा त्रास देने का प्रयास कर सकता था, लेकिन अभी उसने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग यानी ग्रह परिवर्तन योग का फायदा ले लिया। ठीक हो गया। और उसके बाद माने ये काफी अच्छी स्थिति मानी जा सकती है, लाभ स्थानों में इतने ग्रहों का होना, इंक्लूडिंग लग्नेश। लग्नेश स्वयं वहां बैठा है, Office का स्वामी भी है लग्नेश, Office यानी टेंथ लॉर्ड। बात करते हैं अभी धन भाव, धन भाव है, कुटुंब है हमारा, हमारी जो प्रॉमिसिंग नेचर, जैसे मैंने बताया ये हमारी सिक्स सेवेंथ एट्थ की पढ़ाई जो होती है वो दूसरे भाव, हमारा जो आ, उसके प्रति जो वफादारी है, हमारी टाइम के प्रति या हमारे शब्दों के प्रति जो वफादारी है वो दूसरे भाव से देखा जाता है। उसका स्वामी बलि स्थिति में तो अच्छा माने प्रॉमिसिंग नेचर, कुटुंब, जब इनका गैदरिंग होगा, ये इनकी पत्नी इनके बच्चे जब गैदरिंग करेंगे, कोई ऐसा किटी पार्टी घर में माहौल बनेगा, तो वो क्या मैसेज, फर्स्ट इंप्रेशन क्या आ जाता है उस उस गैदरिंग को देखकर? एक नंबर, एक नंबर यानी कमांडर का ऑफिस कि बहुत अनुशासित लोग हैं, तो बहुत समय पर आए हैं और समय पर ही इन्होंने, कई प्रोग्राम आपने देखे हैं बिल्कुल भी वो लोग मैनेज नहीं करते हैं, मतलब बोला आठ बजे आ रहे हैं, दस बजे जा रहे हैं, बारह बजे, एकदम मतलब दूसरे भाव की बैंड बचा रखी है। और यदि दूसरे भाव के स्वामी, माने देखिए वैसे तो दूसरे भाव में और भी कई ऐसे राशियां हैं, ग्रह हैं जो अच्छा बल देते हैं, लेकिन जब स्वयं कमांडर बैठा हुआ है तो आपको पता है वो कमांडर तो फिर वो आ, मतलब गन पॉइंट लेकर बैठता है कि नहीं भाई एकदम समय पर, और वो इस बात को लेकर नाराजगी भी जाहिर कर सकता है कि नहीं आपको समय पर आना चाहिए, आप लेट हैं समय पर। तो ये इनका आप एक प्रकार से, क्योंकि ये तो लाभ ही है, कई लोग इसको ऋणात्मक कहते हैं कि नहीं सर जरूरी नहीं है, लेकिन आपने देखा है आज संसार में जो इसके प्रति वफादार है, दूसरे भाव के प्रति वफादार है, उसको जीवन में कम ही समस्याएं। मतलब आज इसी से तो हम दुखी हैं कि भाई उसने वादा किया था मेरे साथ, चाहे कोई प्रेमी ने वादा प्रेमिका को किया, किसी राष्ट्र ने किसी को वादा किया, माने किसी एज अ कंट्री किसी को कहा कि मैं हम आपका ये पूरा करेंगे, लेकिन उसने बाद में डिनाई कर दिया। किसी बैंक ने किसी को वादा किया, बस ये वादा पूर्ति को लेकर तो हम परेशान है ज्यादा। याद रखना है, हालांकि कई बार हम तीसरे भाव के साथ संबंध जोड़ते हैं, तीसरा भाव के साथ हम एक माने एक वैसा रिलेशन नहीं मानते तीसरा भाव कि भाई हमारा दिल का जुड़ाव है, वो नहीं है, वो एक, एक सामान्य फॉर्मल कम्युनिकेशन के जैसा है कि भाई हमने कोई प्रेजेंटेशन दिया, दैट्स इट, वो कितना बढ़िया है कितना खराब है वो वहीं तक था। लेकिन जो हमारा दिल के साथ जुड़ाव हो जाता है, ठीक हो गया, वचन जिसको बोलते हैं, वचन पालन, वो दूसरा भाव है, ठीक हो गया। तो ये ध्यान रखना है, दूसरे भाव का बल बेहद जरूरी है आज के समय पर। जो देश समय पर कार्य कर रहा है, जिस देश के ट्रांसपोर्ट समय पर चल रहा है, जिस देश में हर चीज समय पर व्यक्ति को मिल रही है, तो और क्या चाहिए। और जहां हर चीज समय पर नहीं हो पा रही है, वही सबसे बड़ा कारण बन जाता है अव्यवस्था का। ठीक हो गया भाई, अगर कोई व्यक्ति को समय पर ट्रांसपोर्ट नहीं मिल रहा है, वो Office लेट पहुंचेगा, Office लेट पहुंचेगा, उसका बॉस नाराज होगा, उसका जो भी उसकी एफिशिएंसी है वो घटेगी, उससे पूरी कंट्री बाधित हो सकती है। माने एक छोटी सी चीज से किस प्रकार से बहुत बड़ा इसका कुप्रभाव देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए समय पालन ही सबसे ज्यादा जरूरी है जीवन के। और दूसरी चीजें, और मैंने ये बात कई बार बताई है कि हमारा जितना ज्यादा ये हिस्सा हमारा क्लीन रहेगा उतना ही ज्यादा एक प्रकार से हम अपने वाक्य को लेकर, मैं जैसे बोलते हैं ये हिस्सा अगर कहीं पीड़ित है, इसका माने प्रथम भाव में कोई समस्या है। इसी प्रकार से बार बार किसी व्यक्ति को गले में या जीभ के ऊपरी हिस्से में इंफेक्शन रहता है, उसको बहुत ज्यादा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये हमारा दूसरे भाव का रिप्रेजेंटेशन है। तो उसको साफ रखें, तालू साफ करें, गला साफ रखें, ताकि हमारा वादा पूरा ऐसी इमेज भी सामने जाना चाहिए। माने हम गला हमारा खराब ही रहता, अक्सर हमारा गला खराब रहता है, तो ये हमें दूसरे भाव के बल को कमजोर कर सकता है। ठीक हो गया। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, तीसरा भाव। तो अंतर आपको समझ में आया। दूसरा भाव हमारा नैतिक मूल्य है, इससे हम कुटुंब का, गैदरिंग का उपभोग करते हैं, एक्युमुलेशन ऑफ वेल्थ भी माना जाता है। दूसरा भाव हमारी तिजोरी है। ठीक हो गया। चंद्रमा यानी मन, भारतीय ज्योतिष में चंद्रमा को बड़ी ज्यादा प्राथमिकता दी जाती है, तो चंद्रमा पंचमेश होकर तीसरे भाव में बैठा हुआ है। ठीक हो गया। तो चंद्रमा यानी मन कहां लगा हुआ है? कम्युनिकेशन, जो इनका पेपर वर्क है बहुत स्ट्रांग होगा। इनको ऐसा रिकमेंड किया जा सकता है कि भाई आप यदि कुछ ऐसा एमबीए फाइनेंस जैसा, कुछ चार्टर्ड अकाउंटेंट जैसा अगर करते हैं एजुकेशन में तो बहुत बढ़िया रहेगा। जैसे अभी उम्र इनकी 15-16 साल है, तो कई प्रकार से, जैसे मैंने बोला अष्टमेश भी अंडरग्राउंड इस प्रकार की चीजों को मैनेज करने के, किसी बड़ी कंपनी का फाइनेंस मैनेज करना हो, वो कहां कहां से अर्निंग आ रही है वो समझ नहीं पा रहा, तो ऐसे लोग उसको बहुत बढ़िया लाभ दे सकते। इसी प्रकार से लग्नेश भी फिर इलेवेंथ हाउस में चला गया। इलेवेंथ हाउस हमारा एक प्रकार से बैंकिंग राशि माना जा सकता है, तो इन चीजों के एक्सपर्ट हो सकते हैं, तो इनको उसी दिशा में आगे अग्रेषित करना चाहिए। और आप जानते हैं टॉरस वृषभ भी ज़ोडिएक का धन भाव है, और वहां पर चंद्रमा एक्साइटेड होकर बैठा है एकदम बारह डिग्री। ठीक हो गया। तो आप देख रहे हैं बारह डिग्री उच्च का चंद्रमा एकदम युवा है और जैमिनी पद्धति अनुसार भी वो मातृ कारक है। फोर्थ हाईएस्ट डिग्री उसको मिली है, तो मातृ कारक माने चंद्रमा की दशा में जो संबंध, वैसे आप जानते हैं चंद्रमा कर्क राशि का स्वामी है, तो चौथी राशि पड़ती है कर्क राशि, तो सामान्यतः भी कर्क राशि के समय पर हॉस्पिटैलिटी केयर, मदर और भवन, इसका संबंध बनता है। अब वो मातृकारक भी हो गया, यानी डबल स्टैंप हो गया, तो उनको आ, सुकून, रहने का सुख, ठीक हो गया, बिल्डिंग का सुख, घर का सुख चंद्रमा की अंतर्दशा महादशा में बहुत बढ़िया प्राप्त होगा, दोनों ही दृष्टि से, ठीक हो गया। छोटों का भी फुल सपोर्ट है, छोटे भाई बहन तीसरे भाव से देखे जाते हैं, ओवरऑल भी भाई बहनों का तीसरा भाव है, लेकिन स्पेशली हम छोटों के लिए निकालते हैं तो तीसरा भाव, और बड़ों के लिए निकालते हैं तो ग्यारहवां भाव। हमारे नेबर, हमारे कई बार ऐसा होता है कि भाई सर हमारे पड़ोस में रहने वाले व्यक्ति हैं, अभी तो मैंने तो काफी बार सुना है कि सर पड़ोस में रहने वाले व्यक्ति के साथ हमारा संबंध अच्छा नहीं हो पा रहा है, लेकिन इस चार्ट के लिए ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आंख बंद करके पड़ोस में व्यक्ति के साथ आ, चल सकते हैं। जैसे कई बार तीसरे भाव में कोई ऐसा मेष राशि का राहु है या मंगल राहु का टिपिकल कॉम्बिनेशन है, तो कई बार पड़ोसियों के साथ बाउंड्री को लेकर ही बहुत बड़ा विवाद हो जाता है, पता लगा कोर्ट केसेस चल रहे हैं पड़ोसियों के साथ। तो वो तीसरा भाव यानी हमारा नेबर, हमारी बाउंड्री वॉल गिरा दी उसने, लिटिगेशन, हमारा सिक्स हाउस भी कहीं अफेक्टेड है, वो नेगेटिव होकर थर्ड हाउस का स्वामी सिक्स में चला गया है, तो इस प्रकार की चीजें हम देखते हैं कि भाई हमारा तो इनका पड़ोस इनको परेशान नहीं करेगा। इनफैक्ट अगर किसी कभी किसी मुद्दे पर इनकी कोई दूसरे फैमिली मेंबर इनकी हेल्प चाहें कि भाई ये पड़ोसी हैं या आपकी बात सुनते हैं, आप प्लीज कहिए, तो इनकी बात निश्चित रूप से मानी जाएगी। तो इनका फॉर्मल कम्युनिकेशन भी एक्सेलेंट, और ये अपने पड़ोसियों को कन्विंस करने में बहुत ही जबरदस्त है, ठीक हो गया। और किसी भी गैजेट का इस्तेमाल करने की इनको फुल छूट है। कई बार हम रोकते हैं कि सर आप बहुत ही सतर्क होकर मोबाइल मैसेजिंग करें या कोई ऐसी कॉल वगैरह अटेंड कर रहे हैं तो सतर्क रहें, सावधान रहें, ठीक हो गया, कुछ ऐसा गलत पैसा ना कट जाए। लेकिन इनका थर्ड हाउस एग्जॉल्टेड मून, तो जितना भी संचार सेवाएं, माध्यम, इस प्रकार के गैजेट्स हैं वो तीसरे भाव से देखे जाते हैं। उसका स्वामी अपने से ग्यारह होकर उच्च का बैठा है, शुक्र। तो सभी प्रकार इन विषयों के साथ हमें लाभ ही मिलने वाला है। और फिर बात करते हैं चौथे भाव की। चौथा भाव माता के लिए, हृदय के लिए, जीवन में सुख के लिए, भवन के लिए, रियल एस्टेट के लिए, इन सब विषयों के लिए देखा जाता है, ठीक हो गया। तो हम देखते हैं इस पर किसकी दृष्टि है और स्वामी कहां बैठा है। तो देख रहे हैं आप, स्वामी है बुध, बुध अपने से सप्तम होकर दृष्टिपात कर रहा है, ठीक हो गया। और यहां और किसी की दृष्टि नहीं है, ठीक हो गया। तो ध्यान रखना है, ये यदि चौथे भाव माता की दृष्टि से एक इमेज निकालना चाहें तो बुध स्वामी है, बुध की दृष्टि पड़ रही है। तीन नंबर, तीन नंबर को एक लाइन में समझते हैं तो क्या बोलते हैं, राजकुमार आनंद में रहने वाला। राजकुमार के दो रूप हैं astrology में, ज्योतिष में पढ़ते हैं कि बुध के कन्या राशि में वो थोड़ा नियमबद्ध तरीके से ज्यादा चलता है, नियमों को, नियमों का पालन करने वाली लड़की, ठीक हो गया, वो कन्या एक लाइन में अगर समझना हो। और मिथुन, मिथुन के लिए वो मैथुन शब्द से मिथुन उत्पत्ति हुई, तो वो कहीं ना कहीं आ, एक चंद्रमा के ज्यादा गुण यानी चंद्रसुत के रूप में बुध के दिखाई देते हैं मिथुन राशि में, थोड़ा सा आनंद विनोद, ठीक हो गया। तो वो एक, एक इमेज फर्स्ट इंप्रेशन जा सकता है कि भाई हंसमुख, घर परिवार, माता का स्वभाव भी हंसमुख, तीन नंबर से पता लगता है, बुध की दृष्टि पड़ रही है। और आ, इसका सर्वस्तक वर्ग बल भी यदि देखें तो पर्याप्त बली है और एग्जीक्यूट कर रहा है इसका स्वामी ऑफिस से, ठीक हो गया। तो ऐसे लोगों को यह भी पूरी संभावना है कि रहने का सुख ऑफिस प्रदान करे, माने जैसे हमने कहीं ऐसा कोई एजुकेशन इंडस्ट्री या कोई ऐसी कंपनी के लिए हमने काम किया है, वो कंपनी हमें रहने के लिए भी आ, फ्लैट या बड़ा अलाउंस प्रोवाइड कर रही है, ठीक हो गया। तो हालांकि पूरी संभावना है कि इनको रहने के लिए कंपनी की तरफ से ही स्थान मिले, ठीक हो गया। और फिर हम चौथे भाव से हृदय का विचार भी करते हैं। चौथा भाव यदि निर्दोष है तो कोई ऐसा हृदय घात का डर नहीं होता है। और फिर चंद्रमा नेचुरल कारक होता है ब्लड के लिए, हृदय के लिए, तो चंद्रमा उच्च स्थिति में तो माता के लिए भी नेचुरल कारक, मां का बढ़िया है। अभी एक चीज थोड़ा सा डाउट क्रिएट कर सकता है कि भाई हम ज़ोडिएक जब बात करते हैं, भौचक्र की बात करते हैं, तो कर्क राशि का भी संबंध हम कहीं ना कहीं एक छोटा प्री इमेज लेकर चलता है। कर्क राशि भी मातृत्व, माता, इस प्रकार एक छोटा सा इंप्रेशन जा सकता है सोसाइटी में भी। कर्क राशि में केतु क्या कर रहा है, केतु एक डिटैचमेंट प्लैनेट है, तो इनको ये एक एडवाइस दी जाती है कि इनको विवाह के तुरंत बाद संतान उत्पत्ति कर लेना चाहिए, नहीं तो मां के मन में ऐसा भय हो सकता है। माने मां किसी आ, किसी से एडवाइस ले सकते हैं कि भाई इनकी संतान कब होंगी, मां को इस प्रकार का एक हल्का फियर दे सकता है डिटैचमेंट प्लैनेट केतु जो कर्क राशि में बैठा है। लेकिन फिर मैं बता रहा हूं, ये स्ट्रांग माने स्ट्रांगली नेगेटिव नहीं कुछ कर सकता है जब तक उसका डिपॉजिटर कमजोर ना हो। तो डिपॉजिटर तो बली है, तो एक छोटा सा इंप्रेशन सोसाइटी में जा सकता है कि मां थोड़ा सा लेकर थोड़ा सा परेशान। और दूसरा फिर ये इनका अपने माने इस जातक का, इस बच्चे का इनके अपने संतानों के साथ वार्तालाप कम होगा। ये बात समझनी है। हमने ये नहीं कहा है कि उनका, इनके संतानों का स्टेटस कम होगा। संतानों का स्टेटस चंद्रमा अपने से ग्यारह उच्च का बैठा है, लेकिन केतु को ज्यादा बोलना पसंद नहीं, ठीक है। तो भाई अपने काम में वो लगे हैं, उनका आ, इस प्रकार का उनको बहुत बढ़िया स्टेटस मिला तो वो कम संवाद करेगा, ठीक हो गया। तो ये बात आपको समझ में आई, इसीलिए इनको एडवाइस कर सकते हैं भाई आप यदि ऐसा संभव है तो आ, जैसे हमने इनकी दशा जब देखी थी तो राहु में शुक्र का जब समय इनको आएगा तो उनको निश्चित रूप से आ, ऐसा लगेगा कि थोड़ा एक्सटेंड किया जाए विवाह को या संतान को, लेकिन इनको जल्दी ही विवाह उपरांत संतान करनी चाहिए ताकि मां को ऐसा केतु का प्रभाव ना झेलना पड़े। उसके बाद हम पांचवें भाव में यदि बढ़े तो पांचवा भाव हमारा स्टमक है, स्पेकुलेशन है, तो ओपन ट्रेडिंग से बचना चाहिए, ओपन शेयर मार्केट से थोड़ा सा बचना चाहिए। स्टमक अपसेट रह सकता है, जैसे नेचुरल कारक होता है गुरु, तो गुरु राहु के साथ आप देख रहे हैं क्लोज कंजंक्शन में है, और इसी प्रकार से पांचवा भाव स्टमक है तो वहां केतु बैठा हुआ है। तो जब भी ऐसा केतु की दशाएं अंतरदशाएं चलें तो थोड़ा सा पाचन का ध्यान रखें। और बाकी यदि बात करते हैं छठे भाव की, छठा भाव उन व्यक्तियों के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है यदि हमारा आ, हमारी बुद्धि, हमारा कार्य क्षेत्र कहीं डेबिट क्रेडिट में लगने वाला है, जैसे हमने शुरुआत में ही वो चीजें डिस्कस की कि कहीं ना कहीं यदि ये फाइनेंस में जाते हैं, कुछ ऐसा चार्टर्ड अकाउंटेंट जैसा कुछ करते हैं तो बहुत बढ़िया रहेगा। तो ये 33 सर्वस्तक पॉइंट के साथ one of the top house माना जा सकता है, और shani विपरीत राजयोग बना रहे हैं, ठीक हो गया। तो इनका चाहे लिटिगेशन हैंडल करने वाला चीज हो, किसी का पैसा कहीं डूबने वाला हो, अगर ये आ गए तो वो पैसा रिकवर कर लेंगे बहुत बढ़िया तरीके से, क्योंकि जो जय मिलती है हमें, जय यानी जीत मिलती है, वो सिक्स्थ हाउस से मिलती है। मतलब कोई भी किस प्रकार की जीत जो हमें माने जो हमने कहीं डिशुम डिशुम किया, हमें जो वहां जो विक्ट्री मिली है, इस प्रकार की जो जीत है वो सिक्स्थ हाउस से देखी जाती है। तो वो बहुत बढ़िया बल एकदम, और इसीलिए मैलेफिक प्लैनेट जीतने के लिए बहुत बढ़िया माने जाते हैं। तो सूर्य भी एक प्रकार से आ, क्रूर ग्रह माने जाते हैं, और राजा के अंदर थोड़ा एक राजा का जैसे डर तो होना ही चाहिए, इसलिए सूर्य को हमें कोई पापाक्रांत या पापग्रह नहीं मानना है, वो क्रूर ग्रह समझना है। तो ये अंतर कई दफा कुछ विषय पढ़ते समय हम गड़बड़ कर देते हैं, ऐसा नहीं करना है। सूर्य को पापग्रह की बजाय क्रूर ग्रह समझना है, ठीक हो गया। shani वक्री है तो आप जानते हैं वक्री का अर्थ एक लाइन में बोल्ड एंड अलोन, जो भी shani के प्राकृतिक जो कारक होते हैं, भाई हमारा सर्वेंट, हमारा सेवक, तो ये ठीक है इनके घर सर्वेंट तो होगा, लेकिन ये सर्वेंट पर बहुत ज्यादा ऑर्डर चलाना इनको पसंद नहीं। ये खुद ही वो सारे कार्य, जैसे कई व्यक्तियों की प्रवृत्ति होती है भाई सर्वेंट यानी नौकर का उसका उसको इतना ज्यादा उसको उसका कि भाई ये भी आपको करना पड़ेगा, ये भी आपको करना पड़ेगा। ये जब भी shani हमारा एक प्रकार से वक्री है, ज्यादा स्वाभिमानी, तो व्यक्ति अपने सेवा को लेकर थोड़ा स्वाभिमानी अपने आप ही करने वाला है, या नहीं नहीं ये ये मुझे सपोर्ट नहीं चाहिए, चाहे वो वॉलंटरी करना भी चाहे इनका सर्वेंट, लेकिन वो बोलेंगे नहीं मैं स्वयं करने की मुझे मादा है, आप मत कीजिए। तो इस प्रकार का, जैसे कोई और ग्रह वक्री हमने इस विषय पर कई बार बताया, जैसे मान लीजिए गुरु वक्री होता है तो हम किसी दूसरे व्यक्ति से ज्यादा ज्ञान लेना पसंद नहीं करते हैं। स्वयं शिक्षित यानी वो सभी विषयों पर वो खुद ही रिसर्च करना ज्यादा बेहतर करता है। और इसी प्रकार shani वक्री है। अभी सातवें भाव की बात करें, सातवां भाव एक बड़ी टीम को भी मैनेज करना होता है, कोई इंटरैक्शन, कोई मीटिंग क्लोज करना भी होता है। सातवां भाव स्पाउस के लिए भी देखा जाता है। फर्स्ट इंप्रेशन जो स्पाउस का है वो किस आ, कैसा हो, हो सकता है, तो पत्नी के लिए या पति के लिए सातवां भाव होता है। तो सातवां भाव छह नंबर, छह नंबर यानी कन्या राशि, एक ऐसी लड़की जो नियमों का पालन करती है। मैंने कई बार समझाया है कन्या राशि का अर्थ, तो बहुत बढ़िया है। कन्या राशि का स्वामी अपने से चतुर्थ होकर बैठा हुआ है, ठीक हो गया। और इसका जो डिपॉजिटर है, माने एक बुद्धि की बात कर रहा है, ज्ञान की बात कर रहा है, तो बुद्ध पर उसके डिपॉजिटर का भी प्रभाव पड़ेगा। तो अब ये ये बात भी एक, एक समन्वित अध्ययन अगर करते हैं कि भाई सातवें भाव पर, एक तो आप देखें यदि सात आठ नौ गुरु की भी दृष्टि है जो बुध का डिपॉजिटर है, और राहु की भी सात आठ नौ नवम दृष्टि है। तो वो तो बात मैंने पहले ही बताई कि दूसरी संस्कृति के लोगों के बीच रहना, यह भी हो सकता है कि पूजा पद्धति थोड़ी सी अलग हो, जो उनका स्पाउस है उसका पूजा पद्धति थोड़ा अलग है, क्योंकि गुरु चांडाल योग है तो दूसरी संस्कृति के व्यक्तियों का प्रभाव पड़ेगा, खासकर जब दोनों ही प्लैनेट बहुत ही कम डिग्री में सातवें भाव पर दृष्टिपात कर रहे हैं। ठीक हो गया। और बुध जो है वो माने ज्ञान और बुद्धि दोनों का मिलन दिखाई देता है पार्टनर के ऊपर। हालांकि 21 नंबर जब सातवें भाव में आते हैं तो ये पार्टनरशिप की दृष्टि से, मीटिंग क्लोज करने की दृष्टि से थोड़ा कम अच्छा माना जाएगा। तो अगर इनको पूरा कोर बिजनेस लीड करना हो कि भाई फुल बिजनेस, तो थोड़ा कम अच्छा माना जाएगा। ये या तो फ्रीलांसर जैसा कुछ काम करें या ये किसी बड़ी कंपनी के अंडर काम करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि जब ये कोई ऐसा मीटिंग क्लोज करने के लिए जाते हैं तो ओवरऑल रिजल्टेंट ज्यादा अच्छा नहीं माना जा सकता। अब किसी को अगर ऐसा लगे कि नहीं सर सातवां तो स्पाउस का भी होता है तो मैरिड लाइफ कैसी रहेगी, मैरिड लाइफ के लिए सेकंड सेवेंथ एट्थ तीनों को मिलाकर ही हम किसी रज, माने किसी रिजल्टेंट पर पहुंच सकते हैं। सातवें भाव का स्वामी बुध, ठीक हो गया। सर्वष्टक वर्ग कम अंक मिले तो ये क्या बताता है कि भाई जो फर्स्ट इंप्रेशन कई बार जाता है सोसाइटी में, ध्यान रखना है, हम अपने पर्सनल ओपिनियन हमारा चंद्र kundali से देख रहे हैं वो सातवें भाव, लेकिन सोसाइटी में फर्स्ट इंप्रेशन जा सकता है कि भाई ये तो कुछ ज्यादा ही बिजी रहते हैं, तो कहां पति पत्नी थोड़ा आप एक दूसरे को समय दे पाते हैं कि नहीं दे पाते, क्योंकि देखिए बुध ऑफिस में बैठकर कार्य कर रहा है, तो 21 सोसाइटी में ऐसा मैसेज जा सकता है कि भाई पति पत्नी को दोनों को आपस में बैठने का समय मिलता भी है कि नहीं। लेकिन अगर हम बात करते हैं आठवें भाव को, आठवां भाव हमारा एक प्रकार से ऑर्गन सेटिस्फैक्शन, ससुराल पक्ष, और दूसरा भाव हमारा कुटुंब। तो फिर हम जब औसत निकालते हैं तीस, तीनों भावों का, तो औसत हमारा गुड से भी ऊपर है, ठीक हो गया, तो अच्छा माना जाएगा। इसीलिए कोई ऐसा मन में विचार नहीं रखना है। मैंने तो कई बार, मैं तो खुद कई बार ये विषय बोला है मैंने कि जो लोग केवल सातवें भाव को आधार बनाकर विवाह कर रहे हैं, जिनका दूसरा भाव आठवां भाव पूरी तरह क्रैश है, उनको दिक्कतें आ सकती हैं। लेकिन अगर कोई सातवें भाव की अपेक्षा दूसरे भाव को ज्यादा महत्व दे रहा है विवाह के लिए, तो मुझे लगता है ये ज्यादा ठीक माना जा सकता है, क्योंकि हम केवल एक व्यक्ति के साथ संबंध जोड़ने को विवाह नहीं कह रहे कि केवल एक व्यक्ति, वो ठीक है, वो जरूरी विषय है, लेकिन हमारा उस व्यक्ति के साथ संबंध जब संतान उत्पत्ति हो तो भी प्रेम में लेश मात्र कमी ना आए, ऐसा तो ये दूसरा भाव हमारा प्रॉमिसिंग नेचर, कर्तव्य परायणता। मैंने बोला था आपको, जो तब बोला था मैं आज भी वैसा ही हूं। ऐसे नहीं कि संतान के बाद मैं किसी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग लेने वाला हूं, क्योंकि देखिए केवल व्यक्ति अपने सुख की जहां तक बात करता है, अपने आनंद को बढ़ाने की बात करता है, जब तक उसको आनंद, उसको शारीरिक सुख मिल रहा है वो कंप्लेन नहीं कर रहा है। लेकिन जब उसको बोला जाता है कि अब आपको कर्तव्य करना है, आपको ये, आपको एक, एक ड्यूटी दी जाती है, फिर वो डगमगाने लग जाता, वो चीज ठीक नहीं है। तो वो जो हमारी वफादारी है किसी कर्तव्य को लेकर, ठीक हो गया, ये अंतर आप समझ रहे हैं। नवम भाव वैसे हमारी जो ऑफिस में काम करने वाली डेडिकेशन है उसके प्रति वफादारी बताता है, लेकिन ओवरऑल जो मेरा प्राण जाए पर वचन ना जाए, मेरा ओवरऑल ऐसा इमेज है, वो सेकंड हाउस से देखा जाता है। कई बार हम दो और नौ को आ, समझ नहीं पाते हैं। मैं ऑफिस में तो काम में बहुत अच्छा हूं, मेरा बॉस बहुत तारीफ करता है ऑफिस में काम की, लेकिन मैं प्रॉमिसिंग, मैंने ओवरऑल मेरी इमेज जो है सोसाइटी में, कहते भाई ये तो वादा पता नहीं ऑफिस में तो बॉस को खुश रखता है, इससे ऑफिस वाले खुश रहते हैं, लेकिन ये इसकी जो पर्सनल लाइफ है वो एकदम बिल्कुल भी वादा पूरा नहीं करता है। ठीक हो गया। तो ये तो आप वैसे भी जानते हैं, एक सामान्य नहीं दूसरे भाव के लिए रेमेडी हो ना हो ये तो बात की बात, एक सामान्य विचार ही ऐसा होना चाहिए भाई ब्रह्म यानी परमात्मा ने अलग अलग रूपों में अपने आप को अभिव्यक्त किया है, तो हम कैसे परमात्मा के उस रूप के साथ वादा खिलाफी कर सकते हैं। ठीक हो गया। इसीलिए वादा खिलाफी तो करनी बहुत बड़ा दोष लगता ही लगता है। इसलिए भाई अगर वादा पूरा नहीं कर सकते तो वादा ना करें, लेकिन वादा खिलाफी का तो बहुत बड़ा दोष लगेगा। ठीक हो गया। और यही दुख का कारण है, यही हो रहा है भाई। हमने हाँ ठीक है हम आप वादा पूरा करेंगे, दोनों ही सहमति के साथ विवाह करते हैं, और उसके बाद जब कर्तव्य आता तो भाग जाते हैं, बोलते वो नहीं निभा रहा, वो नहीं निभा रहा, वो तो सब ब्रह्म देख ही रहा है ना। पिटाई जब होती है तो फिर आदमी चीखे मारता है कि नहीं मेरी गलती नहीं है, तेरी गलती नहीं है, इससे कोई law of conservation of karma वो थोड़ी बदल जाएगा, वो तो चल रहा है, चलता ही रहेगा। ठीक हो गया। तो इसलिए हम केवल सातवें भाव को आधार बनाकर नहीं किसी बड़े नतीजे पर पहुंच सकते हैं। सात आठ दो तीनों पर विचार करना है। अभी आठवां भाव काफी बली, इसका स्वामी उच्च का है, तो जैसे मैंने बताया कि ये इस प्रकार के अर्निंग को, पैतृक संपदाओं को मैनेज करने में भी बड़े एक्सपर्ट हैं। कोई ऐसी कंपनी है जिसका कुछ ऐसा इनकम सोर्स है तो उसको भी ये एक्सपर्ट कर, माने उसके एक्सपर्ट हैं मैनेज करने में। और दूसरा आठवां भाव हमारा स्पाउस के एसेट्स भी बताता है। ठीक हो गया। तो इनका स्पाउस सातवां भाव, तो आठवां भाव स्पाउस का एसेट्स, तो ये भी बहुत बली हो गया। नवा भाव हमारे अप्रूवल, जजेस, पैतृक पूर्वज, तो यदि पिता माता के लिए उन दृष्टि से देखा जाए तो बहुत लकी चार्ट है। पूर्वजों को इनके ऊपर बहुत ज्यादा आ, एक प्रकार से प्राउड होगा कि बड़ा अच्छा हमारा संतान, हमारा बच्चा बहुत बढ़िया है। ठीक हो गया। और ये हमारा ऑफिस है दशम भाव, तो फर्स्ट इंप्रेशन क्या आ जाता है, एक बहुत ही बुद्धिमान व्यक्ति ऑफिस में, और डिपोस्टर ज्ञानी है बहुत। डिपोस्टर कौन है यहाँ? बृहस्पति। फिर ग्यारहवां भाव, भाई अलग अलग प्रकार से लाभ निकालना जान रहे। थोड़ा सा मतलब देखिए तीनों की मेंटेलिटी मैच कर रही है, थोड़ा सा यदि ये राहु पर कार्य करें, राहु यानी एक प्रकार से यदि हम जहां कार्य करते हैं सभी से समन्वय रखना है, लेकिन यहां ज्योतिष में जो कारक माने जाते हैं कि भाई हम अपने ऑफिस के सबसे लोअर रैंक के व्यक्ति के साथ भी कभी-कभी संवाद करें, उसको कन्विंस करके रखें, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। मतलब ऐसा नहीं है कि भाई हम किसी को कोई बुरा या अच्छा मान रहे तो ये रैंक दे रहे हैं। सूर्य सामान्यतः आ, उस Office का बॉस माना जाता है और राहु उस Office में सबसे लोअर रैंक का अधिकारी या कर्मचारी, तो उसके साथ माने समन्वय तो हमें सबके साथ रखना है, लेकिन जो हमारे चार्ट में बाय डिफॉल्ट कुछ हमें बली मिल गया है, कुछ कमजोरी मिल गई, तो जो बल है वो तो ठीक है, लेकिन जो कमजोरी उसको भी तो मैनेज करना पड़ेगा। इसीलिए ऐसे व्यक्तित्व के साथ हमें थोड़ा उनके साथ हमें पूछना ही पर्याप्त है, भाई आपको कोई ऐसी समस्या है तो बताइए आप मुझे, मैं जितना हो सकेगा मैनेज करूंगा। तो संवाद से भी ये राहु इन तीन प्लैनेट को संकट नहीं देगा, क्योंकि बाकी तो तीन एक ही लॉबी के हैं, सूर्य का स्वभाव, गुरु का स्वभाव, मंगल का स्वभाव, तो ये एक साइड के, एक लॉबी के प्लैनेट है। राहु थोड़ा अलग प्लैनेट है, तो वो इस प्रकार मैनेज किया जा सकता है। और बाकी जो फॉरेन कंट्री में रह रहे हैं या दूसरे धर्म सभ्यता के बीच रह रहे हैं, तो उनके प्रति एक प्रकार से ग्रेटिट्यूड, क्योंकि हमारे धर्म के प्रति हमें बिल्कुल स्वाभिमान होना चाहिए अपने धर्म के ऊपर, अपने पूजा व्यवस्था के ऊपर, लेकिन दूसरे के प्रति भी हमें सम्मान होना चाहिए। ठीक हो गया। तो उसी प्रकार से ये चीज भी जो इस प्रकार लोग रह रहे हैं दूसरे देशों में, दूसरे सभ्यताओं में, तो राहु क्योंकि फॉरेन लैंड, फॉरेन पीपल को रिप्रेजेंट करता है, तो उसके प्रति एक, यानी उनकी अच्छाइयों के प्रति जो आदर है वो भी इस प्लेनेट को मैनेज करके रखता है। फिर आता है बारहवां भाव। बारहवां भाव हमारे एक्सपेंडिचर की बात करता है या लॉसेस की बात करता है। तो बारहवें भाव में यदि कोई अपव्यय जैसे ग्रह बैठे हैं तो वो बहुत खर्चा करवा देते हैं, कोई टिपिकल कॉम्बिनेशन बैठा है तो वो जेल यात्रा भी करा देता है, माने डिशुम डिशुम लड़ाई झगड़े में के मोड में बैठे हैं। बट अभी आप देख रहे हैं ग्यारह number Aquarius, liberal form of Saturn, विपरीत राजयोग बना रहा है। ठीक हो गया। तो इनको जब भी पैसा खर्च करने के लिए मिलेगा तो आप जानते हैं shani पैसा खर्च करने में बहुत कंजूस प्रवृत्ति मानते हैं, बहुत मतलब बढ़िया से हिसाब रखता है, तो वो ठीक है। और ये अगर किसी का माने किसी के लिए इन्वेस्टमेंट ये कर रहे हैं तो वो ट्रिगर करेगा राजयोग, विपरीत राजयोग। ठीक हो गया। और आप देख रहे हैं shani का सूर्य के साथ संबंध है, तो वो यश दिलाने वाला, सूर्य यानी राज सत्ता। ठीक हो गया। तो काफी ज्यादा अच्छा चार्ट माना जा सकता है। सभी चार्ट में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ दोष कमियां तो होती ही हैं, लेकिन लग्न बहुत बली है, राशि इतनी बली है, nakshatra इतना बढ़िया मिला है, और क्या चाहिए। रोहिणी nakshatra के लिए हम अपने हमारे वीडियो देखे होंगे। प्रजापति, अभी मैं विंशोत्तरी ग्रह की बात नहीं कर रहा हूं, जैसे विंशोत्तरी ग्रह, विंशोत्तरी महादशा सबसे ज्यादा प्रचलित है, तो हम केवल उसके ग्रह को देखकर ही उपचार कर लेते हैं, वो भी एक तरीका है। लेकिन अभी मैं बात कर रहा हूं उसका वैदिक देवता। तो रोहिणी nakshatra का वैदिक देवता है प्रजापति। ठीक हो गया। आप जानते हैं अश्व, अश्व जो है यानी घोड़े में एक प्रकार प्रजापति का वास होता है। तो भारतीय उसमें तो वैदिक यज्ञों में सबसे ज्यादा महत्व घोड़ों का रहा है, चाहे वाजपेयी यज्ञ रहा हो, राजसूय यज्ञ रहा हो, बिना अश्व के वो संपन्न नहीं हो सकते। ठीक हो गया। तो वो आ, एक प्रकार से कह सकते हैं कि इस प्रकार का चित्र लगाना संभव है। यदि कई बार भाई हमारे पास ऑप्शन होता है कि भाई हम ऐसा कर सकते हैं, करना चाहें तो कर सकते हैं, क्या कर लें, अगर संभव है तो एक पंथ दो काज हो जाएगा। माने हॉर्स राइडिंग अगर ये सीखना चाहते हैं तो बहुत बढ़िया रहेगा इनके लिए, क्योंकि उनके बारे में स्टडी करेंगे, उनके साथ रहेंगे, अश्व के साथ रहेंगे, अश्वारोहण करेंगे। रोहिणी nakshatra का आपने सिंबल भी देखा होगा, कहीं ना कहीं रथ को रिप्रेजेंट करता है, तो वो बहुत बढ़िया माना जाएगा। बाकी रत्न की दृष्टि से ये पंचमेश का रत्न पहनते हैं तो जो मैंने बताया हल्का फुल्का जो मदर को फियर है वो काफी कम हो जाएगा, कि भाई शादी ये समय से करे, संतान समय से हो, वो फियर कम हो जाएगा। ठीक हो गया। और चार्ट काफी अच्छा है, बहुत सुंदर है व्यक्तित्व। तो आज के लिए इतना ही। आपको चार्ट कैसा लगा, क्या क्या चीजें और हम भविष्य में सीख सकते हैं, इस बारे भी आप कमेंट कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि वो रिकॉर्डिंग भी करें। देखिए बहुत सजेशन हम हमें मिलते हैं, हम जब जो कॉमन से लगते हैं कि वो उन पर फिर हम आगे रिकॉर्डिंग करने का विचार बनाते हैं। और क्योंकि देखिए आप जानते हैं कि बहुत बड़ा जब आप लोगों का समूह हम मैनेज कर रहे हैं तो उसमें एक विचार अगर हमें कई बार लगता है, जैसे आपको कभी बार लग सकता है कि भाई ये एक विचार है वो सुना नहीं जा रहा है, बिल्कुल सुना जा रहा है, उसको हमने पढ़ा है, लेकिन कई बार उस एक प्रश्न का उत्तर दे पाना आप भी समझ रहे हैं संभव नहीं हो पाता। लेकिन जब वो प्रश्न कई अलग अलग व्यक्तित्व भी उसी प्रश्न पर आ, उसका समाधान, शंका समाधान चाहते हैं, तो फिर हम उसके बारे जरूर निश्चित रूप से विचार करते हैं, रिकॉर्डिंग करते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार। एक बात जाते जाते आपको और बता दूं, अध्ययन करने के बाद हम और ज्यादा परिपक्व हो जाते हैं। ये चीज मैं पहले कई बार बता चुका हूं, शायद टेलीविजन में कई लोगों ने शुक्राचार्य के बारे में जो भी उन्होंने इमेज देखी है तो उनके मन में कुछ गलत बैठा हुआ है। ये अच्छे से समझ लीजिए आप, बहुत ही रिस्पेक्टेड, प्राकृतिक रूप से सौम्य ग्रह हैं। इनको अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे तो, इसीलिए ना कई दफा हम अपने दर्जे की पढ़ाई भी, मतलब हमने जो नहीं पढ़ा है वो भी हम दूसरे पर थोप देते हैं। इसीलिए एक लाइन में कहीं आपने पढ़ लिया कि वो दैत्य गुरु हैं तो खराब ही होंगे, या टेलीविजन में मैंने देखा था वो काले कपड़े वाले होते हैं वही शुक्राचार्य होते हैं, तो ये सही तरीका नहीं है। आप सीरियस स्टडी करने के बाद ही, देखिए जिज्ञासा होनी चाहिए, लेकिन सेल्फ डिक्लेरेशन बिना उसको पढ़े बिना जाने जो डिक्लेयर कर देते कि शुक्राचार्य तो अच्छे नहीं है, ये आपको कहीं आपके लिए बुरा हो सकता है। इसलिए हम ऐसा अपमान नहीं कर सकते हैं उनका, क्या हम किसी का भी अपमान नहीं कर सकते हैं ग्रह, ग्रहों में। ठीक हो गया। इसलिए ये जो प्रश्न करते हैं तो उसकी सीमा में रहकर करना चाहिए। कई लोगों ने कमेंट किया कि शुक्राचार्य तो सर ऐसे होते हैं, और क्योंकि उन्होंने, उनके पास समय ही नहीं है, वो अपने कार्य में लगे हुए हैं, अध्ययन तो वो किया नहीं उन्होंने, टेलीविजन में देखा है बस, तो बस सीधा उन्होंने डिक्लेयर कर दिया। तो जब जीवन में आपको जब शुक्र की सबसे ज्यादा आवश्यकता होगी तो फिर आपको शुक्र का आशीर्वाद नहीं मिलेगा। इसीलिए आप शंका समाधान करना चाहिए, लेकिन जो सेल्फ डिक्लेरेशन के मूड में आ जाते हैं कि शुक्र खराब होते हैं सर आप अंत में शुक्राचार्य क्यों बोलते हैं, मैंने उसका कई बार उत्तर दिया है। तो आप उत्तर ढूंढें, उत्तर तलाशें, लेकिन बिना उत्तर ढूंढे जब आप डिक्लेयर करने लग जाते हैं तो गर्त में गिरने का समय आ जाता है। इसलिए ऐसा ना करें, ऐसा अनर्थ ना करें अपने साथ। तो बहुत शुभ मंगल कामनाएं सर। नमस्ते, नमस्कार।